हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब। आज मैं आप लोगों को समझाने जा रहा हूं Delhi University का एडमिशन प्रोसेस बिल्कुल इजी तरीके से। सबसे पहले आप लोगों को CUET का एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है, उसमें अपने कोर्स के लिए जो सब्जेक्ट्स की डिमांड Delhi University ने आपसे रखी है उनका डोमेन का एग्जाम देना है। अब Delhi University ने बोल्ड लेटर्स में अपने इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में यह भी लिख दिया है कि वही सब्जेक्ट सेलेक्ट करना जो आप लोगों ने क्लास 12th में पढ़े हैं। पिछले साल भी स्टूडेंट ने बहुत मिस्टेक करी थी, उनको टॉप कॉलेजेस में एडमिशन मिल गया, लेकिन जब रिपोर्टिंग के लिए गए तो पता चला कि यार हमने तो डोमेन ही गलत सेलेक्ट कर लेते। यानी कि अगर आपको स्ट्रीम स्विच भी करनी है तब भी आप लोगों से वही सब्जेक्ट मांगे जा रहे हैं जो आप लोगों ने क्लास 12th में पढ़े थे। तो डोमेन का सिलेक्शन आप लोगों को बहुत सोच समझ के करना है। जैसे ही आप अपना CUET का एग्जाम देंगे उसके स्कोर के बेसिस पे आप लोगों को CSAS के पोर्टल में रजिस्ट्रेशन करनी है। CSAS का पोर्टल होता है Delhi University का खुद का पोर्टल, जिसमें आपसे वो कॉलेजेस की प्रेफरेंस मांगता है कि आप किस कोर्स में अप्लाई करना चाहते हैं, किस कॉलेज में अप्लाई करना चाहते हैं। Delhi University के अंडर में मोर देन 70 कॉलेजेस हैं, तो एक स्कोर के बेसिस पर आप सभी कॉलेजेस में कैसे अप्लाई करेंगे। वहां पर आप लोगों का स्टार्ट हो जाता है फेज 2। फेज 1 में आप अपनी बेसिक डिटेल डालते हैं CSAS के पोर्टल पे। फेज 2 में आप लोगों को अपनी चॉइसेस देनी होती है कि मैं फर्स्ट नंबर पे इस कॉलेज को रखना चाहता हूँ और इस कोर्स को रखना चाहता हूँ, सेकंड नंबर पे इस कोर्स को रखना चाहता हूँ और इस कॉलेज को रखना चाहता हूँ। इस तरीके से आप लोगों को अपनी पूरी कॉम्बिनेशन की लिस्ट Delhi University को सबमिट करनी होती है फेज 2 के अंदर। Then उसके बाद फेज 2 का रिजल्ट आउट होता है कि आपको कॉलेज मिला या नहीं मिला। अब यहाँ पे दो केसेस बनते हैं। अगर आपको कॉलेज मिल गया और आप उससे सेटिस्फाई हैं तो आप उसको वहीं पर फ्रीज कर सकते हैं। That means कि आप उसको फ्रीज करेंगे, अपने वेरिफिकेशन के लिए कॉलेज में जाएंगे और वहाँ पे कॉलेज वेरीफाई करेगा कि हाँ भाई सही है, इस स्टूडेंट ने अपने सब्जेक्ट्स भी सही सिलेक्ट करे थे, इसका स्कोर भी बढ़िया है, और आप अपने डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन करा के कॉलेज को ज्वाइन करेंगे। अगर आपने कॉलेज ले लिया है और आपको लगता है कि भाई नहीं, मेरे को बढ़िया कॉलेज की ज़रूरत है, मेरे इस कॉलेज में डिजर्विंग नहीं हूँ मैं, तो आप कर देंगे वहाँ पे फ्लोट। फ्लोट मतलब अपग्रेड पे क्लिक कर देंगे। Then आप नेक्स्ट राउंड के अंदर पास हो जाते हैं। अगर आपको नेक्स्ट राउंड के अंदर उससे ऊपर का कॉलेज मिलता है तो वो अलॉट कर दिया जाता है, नहीं तो एज it is वही पुराना कॉलेज आपके पास रह जाता है। तो अपग्रेड करने में कोई भी नुकसान नहीं है। तो ये तो हुआ फेज़ 2। इसमें अब तीसरा केस क्या होता है, जिस स्टूडेंट को कोई भी सीट अलॉट नहीं होती वो ऑलरेडी नेक्स्ट राउंड के अंदर एंटर हो जाता है। चॉइसेस भरने का एक ही बार मौका दिया जाएगा, ध्यान रखना। उसके बाद सिर्फ और सिर्फ राउंड क्लियर होते हैं। तो आप लोगों को ध्यान रखना है कि पहले बार में ही मैक्सिमम कोर्सेज और मैक्सिमम कॉलेजेस का सिलेक्शन आपको करना है, लेकिन अकॉर्डिंग टू your preference. उसके बाद फेज 3 में आप लोगों की रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है, आप अपने कॉलेज की फीस भरते हैं एंड then college में जाके स्टडी करते हैं। तो ये है इजी पीजी Delhi University का एडमिशन प्रोसेस। latest updates के लिए बने रहिए चैनल के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care, thank you so much.